हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं सत्येंद्र सर आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के तेरह अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस वीडियो में बताएंगे, इसीलिए आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। इस वीडियो में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, जैसे कि प्रश्न हम लोग के सामने दिया है, प्रश्न है दी गई आकृति का दर्पण में बने सही प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं ये हमारा आकृति बना हुआ है, इस आकृति का सही प्रतिबिंब क्या होगा, इसके लिए चार ऑप्शन दी गई है। इसीलिए आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि ये सारे प्रश्न प्रीवियस पेपर का है जो अलग अलग एग्जाम में कई बार रिपीट कर चुका है, क्योंकि कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं। और मेरे बाबू ये पार्ट नंबर हमारा सतासी है दोस्तों, जिसने पार्ट नंबर छियासी तक नहीं देखे हैं तो कृपया करके इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए और वहां से सारे पार्ट को देखिए, क्योंकि जितना भी पार्ट में हमने जितना भी प्रश्न कराए हैं ना भाई, सभी का सभी प्रश्न एसएससी और रेलवे से उठाया है। ठीक है, तो सभी का सभी प्रश्न इम्पोर्टेंट प्रश्न है बाबू। ठीक है, तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं बारी बारी से सारे प्रश्न को। चलिए बाबू, तो आपका पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है और ये क्या है ध्यान से देखेंगे। ये प्रश्न है एस एन से छोटा है। बाबू हमारा रैंकिंग का ये प्रश्न है, रैंकिंग चैप्टर का प्रश्न है और N T P C C B two सत्रह छः दो हज़ार बाईस के शिफ्ट तीन में पूछा गया है इस प्रश्न को। तो ऐसे हम कैसे इसको कैसे बनाते हैं बाबू ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले एक एक पॉइंट को अलग अलग लिख लेते हैं, उसके बाद उन सभी पॉइंट को एक साथ जोड़ देते हैं। जैसे प्रश्न कह रहा है एस एन से छोटा है, जो एस है ना वो एन से छोटा है तो एन इनसे ऊपर आएगा, बिल्कुल। अगला पॉइंट में है पी एस से लंबा है, जो पी है ना वो एस से लंबा है, जो पी है वो एस से लंबा है। ठीक है, पी एस से लंबा है, यहाँ एन भी एस से लंबा है, यहाँ पी भी एस से लंबा है, अलग अलग इसको लिखो। आगे प्रश्न है क्यू एन से लंबा है, क्यू जो है, जो क्यू है वो एन से लंबा है, क्यू एन से लंबा है लेकिन एच से छोटा है। ये लेकिन वर्ड का जो यूज होता है बाबू, ये जानते नहीं, ये लेकिन जो वर्ड है ना इसका यूज फर्स्ट नाम के लिए होता है, फर्स्ट नाम यानी कर्ता फर्स्ट पर्सन। जैसे क्यू एन से लंबा है ना तो लेकिन का प्रयोग क्यू के लिए किया गया होगा, फर्स्ट नाम के लिए। तो वही प्रश्न है क्यू एन से लंबा है लेकिन एच से छोटा है, इसका मतलब क्यू जो है वो एच से क्या है बाबू, क्यू एच से छोटा है। ठीक है, यहाँ तक तो हमने इस पॉइंट को देख लिया। आगे पॉइंट कहता है एन पी से लंबा है, जो एन है वो पी से लंबा है, एन पी से लंबा है। यदि वे ऊंचाई के अनुसार एक पंक्ति में खड़े हो तो ठीक बीच में कौन होगा? ठीक है, ठीक बीच में कौन होगा? इन चारों पॉइंट को तुम एक साथ जोड़ दो। देखो हम यहाँ पर जोड़ते हैं, यहाँ पर अगर हम इस पॉइंट को लेते हैं, कलर को चेंज कर लेने दीजिए। अगर हम इस पॉइंट को लेते हैं सबसे पहले तो P जहाँ भी आएगा उनसे ऊपर N आ जाएगा, बिल्कुल आ गया। अच्छा, अब यहाँ पर हम इस पॉइंट को उठा लेंगे, इस पॉइंट को N से बारह कौन है, Q है, और Q से बारह कौन है, H है। इस पॉइंट को हमने उठा लिया, बिल्कुल। अब उठा लो तुम इस पॉइंट को, इस पॉइंट को उठा लो, P जो है वो S से लंबा है, इस पॉइंट को हमने उठा लिया। अच्छा, अब हमारा फाइनली N जो है S से लंबा है, जो N है ये S से ऊपर आ गया है, ठीक है। तो ये हमारा अरेंजमेंट जो है ये बन के कंप्लीट हो गया। सबसे ऊपर में H है और सबसे नीचे में S है, ठीक है। दो नंबर पे ऊपर से Q है, तीन नंबर पे ऊपर से N है और चार नंबर पर P है, ठीक है। आप इसको कुछ भी पूछे हम आंसर दे सकते हैं। हमसे पूछा है तो ये बताइए कि ये पंक्ति के ऊंचाई क्रम में अनुसार, अगर पंक्ति के ऊंचाई क्रम में खड़ा है तो इनमें बीच में कौन सी आएगा, तो दो गो ऊपर से दो गो नीचे के बीचों बीच में कौन आएगा भाई, तो बीचों बीच में एन आएगा। ऑप्शन नंबर डी है सही, ठीक है बाबू। तो ऐसे प्रश्न जब भी आपके सामने आएंगे आप चुटकी बजाते हैं उसका आंसर कैसे कर देंगे। इन सभी को एक साथ नहीं बनाना, इनको अलग अलग बना लेना, उसके बाद उनको एक साथ बनाना बाबू, ठीक है। चलिए दोस्त बढ़ते हैं दो नंबर प्रश्न की ओर। दो नंबर प्रश्न है, एफ है, ई है, आई है, जी है, एल है, आई है, यहाँ पर ओ है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। ये हमारा सीरीज का प्रश्न है। और बाबू ये SSC CGL tier one तीन बारह दो हज़ार बाईस के शिफ्ट थर्ड में इसे पूछा गया है। क्या है देखो ध्यान से, एफ है, उसके बाद में ई है, उसके बाद में क्या है तो आई है, उसके बाद में जी है, उसके बाद में एल है, उसके बाद फिर से आई है, उसके बाद ओ है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा लेटर आएगा हमें बताना है। तो बाबू ये सीरीज है, इसमें सबसे पहले तुम लॉजिक देखो। यहाँ हम लॉजिक देख रहे हैं, एफ से आई बना रहा है, फिर आई से एल बना रहा है, एल से ओ बना रहा है। इसमें लॉजिक क्या है, एक एक अल्टरनेट छोड़कर, एक एक बीच में लेटर छोड़कर इसमें लॉजिक लगाया गया है। देखो जो एफ है ना, इसका क्रमांक छः होता है और जो आई है इसका क्रमांक नौ होता है। तो छः से नौ बनाने के लिए इसमें क्या करना होगा बाबू, तो इसमें प्लस का तीन करना होगा, ठीक है, प्लस का तीन करना होगा। अच्छा, यहाँ आई से एल बना है, आई का क्रमांक नौ होता है, एल का बारह होता है, तो नौ से बारह बनाने के लिए यहाँ भी प्लस का तीन करना होगा, बिल्कुल। एल से ओ बनाया गया है तो एल का क्रमांक बारह होता है, ओ का क्रमांक पंद्रह होता है, तो बारह से पंद्रह बनाया गया है तो यहाँ भी प्लस तीन करके बनाया गया होगा। चलिए अब हम इस वाले सीरीज को देखते हैं। ई से जी बना है, जी से आई बना है और आई से जो आगे बनेगा वो हमारा आंसर होगा। देखो ई का क्रमांक तीन होता है और जी का क्रमांक, सॉरी, ई का क्रमांक पाँच होता है और जी का क्रमांक सात होता है। तो पाँच से सात बनाने के लिए बाबू इसमें प्लस का दो किया गया है, बिल्कुल। और जी से आई, जी का क्रमांक सात होता है, आई का क्रमांक नौ होता है, तो सात से नौ बनाने के लिए यहाँ प्लस का दो किया गया है। अच्छा, आई से प्लस का दो कर देंगे, आई का क्रमांक होता है नौ, नौ में दो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा ग्यारह। ग्यारह नंबर पे जो लेटर होता है वो बाबू के होता है, तो यहाँ पर के भरा जाएगा। कौन सा ऑप्शन में के दिया है भाई, तो ऑप्शन नंबर डी में के दिया है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाए सो, मेरे सोना, मेरे करेजा, मेरे जिगर के टुकड़े, ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे सही, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस प्रश्न को समझ लिए होंगे। आप लोग प्रश्न को रटिए नहीं बाबू, प्रश्न को समझिए। चलिए दोस्त, तीन नंबर प्रश्न की ओर हम लोग अब बढ़ते हैं। तीन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्प में से अलग संख्या या संख्याओं को चुनिए। और SSC CGL tier one तीन बारह दो हज़ार बाईस के शिफ्ट संख्या थर्ड में इसे पूछा गया। बाबू देखो यहाँ पर ये हमारा ऑड वन आउट और वर्गीकरण का एक प्रश्न है। अगर इसमें दो अंक होता तो हम प्राइम नंबर का लॉजिक देखते, तीन अंक होता तो क्यूब, स्क्वायर और फैक्टर देखते, ठीक है। लेकिन बाबू, लेकिन बाबू यहाँ पर पेयर का प्रश्न, पेयर का मतलब दो दो है, तो यहाँ पर क्या लॉजिक लग सकता है, या तो डिफरेंस लग सकता है या फैक्टर लग सकता है। देखेंगे अगर हम इसमें ऑप्शन नंबर ए को उठाते हैं तो बत्तीस गुना दो आप प्लस वन कर देंगे तो चौंसठ बन जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर लिखते हैं बत्तीस से चौंसठ पैंसठ कैसे बनाया गया। अगर ऑप्शन बी को हम यहाँ पर लिख लेते हैं, ऑप्शन बी में है बारह से पच्चीस कैसे बना है, ऑप्शन सी डी ऊपर ही रहने देते हैं। देखो यहाँ पर लॉजिक, ऑप्शन ए में बत्तीस गुना दो आप प्लस वन कर देने से पैंसठ बन जाएगा। उसी प्रकार बारह आ गुना दो आप प्लस वन कर देने से बन जाएगा पच्चीस। ऑप्शन सी में ऑप्शन सी में बाबू ऐसा नहीं है, अट्ठाईस और गुना केवल दो है, इसीलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ऑप्शन डी में देख लो, छब्बीस दूनी बावन प्लस एक तिरपन, यानी ऑप्शन सी को छोड़कर ए बी और डी तीनों में गुना दो करके प्लस वन किया गया है, ठीक है, गुना दो करके प्लस वन किया गया है। बाकी ऑप्शन सी जो है एक गुना दो है, बाकी में गुना दो करके प्लस वन किया गया है। तो इसमें लॉजिक यही है बाबू, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस लॉजिक को भी तुम लोग समझ गए होंगे मेरे सोना। चलिए दोस्त, तो अब हम देखते हैं अगले प्रश्न संख्या चार की तरफ। प्रश्न संख्या चार है, दी गई आकृति का दर्पण में बने सही प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए बाबू। यहाँ पर जो लॉजिक लगेगा वो इम्पोर्टेंट लॉजिक है बाबू। ये हमारा दर्पण प्रतिबिंब का प्रश्न है और S C H S L tier one बीस तीन दो हज़ार तेईस का ही प्रश्न बाबू चौथा शिफ्ट में पूछा गया है। ये करंट पूछा गया है बाबू, ध्यान देंगे, हम अपने मन से नहीं लिखे हैं। तो चलिए बाबू, इस प्रश्न को बनाने के लिए हम सबसे पहले आपको एक लॉजिक बताते हैं कि जब हम अपना चेहरा दर्पण में देखते हैं, जो घरों में हमारे शीशा लगी होती है उसमें देखते हैं, तो जो हमारा दायां हाथ है ना वो बायां दिखता है और बायां हाथ हमारा दायां दिखता है, और ऊपर और नीचे सेम होता है। मुरी ऊपर है तो ऊपर दिखता है, पैर नीचे है तो नीचे दिखता है, ठीक है। ये बात को आप लोग अच्छी तरह प्रैक्टिकल जानते हैं बिल्कुल। अच्छा, हम आपको एक चीज़ और ऑप्शन छांटने का तरीका सिखा रहे हैं कि नॉन वर्बल जितना भी चैप्टर है रीजनिंग का, वो नॉन वर्बल हमारा ऑप्शन छांटने छांटना अगर हम सीखे तो हम आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। जैसे देखो, ये हमारा मान लीजिए ये सर्किल त्रिभुज है, ये सर्किल है, अगर इसका प्रतिबिंब बनाना है, हम उदाहरण के तौर पे इसे ले रहे हैं, तो हम जो मेथड बता रहे हैं उस मेथड को समझिएगा। जो चीज़ दर्पण से जितना नज़दीक होती है उसका प्रतिबिंब उतना नज़दीक बनता है, और जो चीज़ दर्पण से जितना दूर होती है उसका प्रतिबिंब दर्पण से दूर बनता है। जैसे दर्पण से नज़दीक ये सर्किल, दर्पण से नज़दीक ये वृत्त है तो इसका प्रतिबिंब पहले बनेगा, और दर्पण से दूर में त्रिभुज है तो इसका त्रिभुज दर्पण से दूर बनेगा, ऐसे, ठीक है। तो ये बात को आप लोग समझ गए कि जो चीज़ दर्पण से जितना नज़दीक होती है उसका प्रतिबिंब नज़दीक बनता है, और जो चीज़ दर्पण से दूर होती है उसका प्रतिबिंब दर्पण से दूर बनता है। तो चलिए बाबू, यही लॉजिक हम लगाएंगे। ये जो ये लाइन के साथ जो यहाँ पर सर्किल कलर किया हुआ है ये दर्पण से नज़दीक है, तो ये दर्पण से कभी दूर बन ही नहीं सकती, इसलिए ऑप्शन हो गया बी गलत। ये दर्पण से डी ऑप्शन भी दूर नहीं बन सकती, हमारा ऑप्शन ए और ऑप्शन सी बच गया, ठीक है। तो ऑप्शन सी में कैसे बचेगा, देखो ये जो लाइन है बाबू, ये लाइन जो रहेगा कुछ इस प्रकार से रहेगा, और यहाँ पर ये सर्किल रहेगा, जो ऊपर वाला खाली सर्किल है ये वाला, ये जो लाइन है बाबू ये जो लाइन है ना, ये जानते हैं किस प्रकार बनेगा हो बाबू? ये लाइन ऐसे आएगा और ऐसे हो जाएगा एक बॉक्स के भीतर, और ये बॉक्स के भीतर बंद हो जाएगा। और ऐसा किस ऑप्शन में है भाई? ऐसा ऑप्शन नंबर सी है। अच्छा, क्योंकि ये खाली ट्रायंगल, खाली सर्किल ऊपर है तो ये नीचे कैसे आ सकता है, इसीलिए ऑप्शन ए गलत। आप ऑप्शन छांट छांट के इसका आंसर ऐसे देंगे बाबू, ठीक है। एक बार और समझाते हैं। देखो हमने आपको क्या बताया, जो सर्किल खाली ऊपर है तो इसका इसका प्रतिबिंब भी ऊपर बनना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ए में ऊपर नहीं है, इसीलिए ऑप्शन ए गलत। ऑप्शन नंबर बी में ऊपर है, ये हो सकता है इसके अनुसार। अच्छा, ऑप्शन नंबर डी में नीचे सर्किल हो ही नहीं सकता, इसीलिए ऑप्शन डी गलत। अब हमारे पास बच गए दो ऑप्शन। अब इस दो ऑप्शन में एक चीज, ये जो लाइन है यहाँ पर जो कलर किया हुआ है ये दर्पण से नज़दीक है तो इसका प्रतिबिंब नज़दीक बनेगा, तो ये दूर का कर रहा है, इसीलिए ऑप्शन बी गलत। हमारा जो बचा वही आंसर। हम ऑप्शन छांटने का तरीका ऐसे बनाते हैं, ऑप्शन छांट छांट कर इस प्रश्न को आंसर जल्दी निकालते हैं। अगर आपको ऑप्शन छांटने नहीं आता है तो आप इसको एक बॉक्स बनाएंगे, इस बॉक्स में ऐसा एक लाइन होगा, यहाँ पर एक खाली सर्किल होगा और यहाँ पर जो लाइन होगा एक कलर किया हुआ, और ऐसा किस ऑप्शन में भाई, ऐसा ऑप्शन सी में है। लेकिन मेरे दोस्त नॉन वर्बल रीजनिंग ऑप्शन छांटना अगर आपने सीख लिया तो इस किसी भी प्रकार का आंसर आप आसानी से दे सकते हो, बिल्कुल चुटकी बजाते हैं। ठीक है दोस्त, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न पाँच नंबर, पाँच नंबर प्रश्न है, इस कागज को खोलने पर कैसा दिखाई देगा। देखो ये हमारे पास एक कागज था, ये सिंपल एक स्क्वायर सीट था, इसको हमने क्या किया, आधा पर से ऊपर मोड़ दिया, तो ये हमारे पास इतना सीट बचा बिल्कुल। फिर से इस सीट को आधा पर से मोड़कर इतना ही कर दिया। अब हम इसका प्रतिबिंब बनाएंगे कि क्या होगा। देखो हम बारह सा बनाकर आपको दिखा देते हैं। ये हमारा सीट हो गया, हमारे पास बचा है जानते हैं कितना, इतना ही बचा है, ठीक है, इतना ही बचा है। यहाँ पर एक सर्किल है, यहाँ पर एक सर्किल है, यहाँ पर एक सर्किल है, है ना। इसको खोलने के बाद इसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा बाबू। देखो इस प्रश्न को ऐसे इधर से चल के मोड़ा गया है, लेकिन हम जब खोलेंगे तो सबसे पहले इसको इस प्रकार खोलेंगे, उसके बाद जो आएगा उसको नीचे पूरे खोल देंगे। तो सबसे पहले इसको हम इस बेस पे खोलेंगे, तो इस बेस पे खोलेंगे तो इस पर हम एक मिरर लगा देंगे, मिरर का मतलब दर्पण लगा देंगे और इसका प्रतिबिंब हम बना देते हैं बाबू, ठीक है। हम आंसर आपको आसानी से निकालने का तरीका सिखा रहे हैं बाबू, देखो ध्यान से। इस पर एक मिरर हम लगा देंगे, अब मिरर लगा के इसका प्रतिबिंब बना देंगे, तो इसका प्रतिबिंब जो दर्पण से सर्किल यहाँ पर नज़दीक है तो नज़दीक बनेगा, एक आ जाएगा यहाँ पर और एक आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ऐसे बना। अब हम इसको नीचे पे खोलेंगे, हम इस बेस पे खोलेंगे इसको, इस बेस पे जब खोलेंगे तो इस पर भी हम एक दर्पण लगा देंगे और दर्पण लगाने से हमारा आंसर परफेक्ट आता है। तो यहाँ पर भी एक दर्पण लगाएंगे तो इसका अब हम प्रतिबिंब बनाते हुए चलेंगे। तो इस सर्किल यहाँ पर आ जाएगा, ई सर्किल आ जाएगा यहाँ पर, आई सर्किल आ जाएगा यहाँ पर। अब इस वाले ई आ जाएगा यहाँ पर, ई आ जाएगा यहाँ पर, ई आ जाएगा यहाँ पर। तो ऐसा कौन सा त्रिभुज है, सॉरी, ऐसा कौन सा फिगर है जिस फिगर में इस प्रकार की सर्किल बन रहे। तो ऑप्शन ए नहीं है, ऑप्शन बी नहीं है, ऑप्शन सी नहीं है, ऑप्शन डी है सही, ऐसा बना है ऑप्शन सी में। तो बाबू इस प्रश्न को भी हम आसानी से सिखा दिए आपको। SSC CPO प्री दस ग्यारह दो हज़ार बाईस के शिफ्ट संख्या दो में पूछा गया बाबू। कितना आसान प्रश्न है, चुटकी बजाते हैं आप Solve कर लेंगे बाबू। चलिए छः नंबर प्रश्न की ओर। छः नंबर प्रश्न है, वह संख्या चुने जो प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। वह संख्या चुने जो प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। यहाँ पर है तीस है बाबू, उसके बाद में उनतीस है, तीस के बाद में क्या है तो उनतीस है, उसके बाद में सत्ताईस है, उसके बाद में क्वेश्चन मार्क है, उसके बाद में बीस है और उसके बाद में पंद्रह है। यहाँ पर लॉजिक जो है क्या है बाबू, ध्यान से देखें। तीस से उनतीस कैसे बना है? तीस से उनतीस बनाने के लिए माइनस का वन किया गया होगा, बिल्कुल बात को समझ रहे हैं, बात को आप लोग समझिए। तीस से उनतीस करने के लिए माइनस का वन किया गया है, ठीक है। उनतीस से सत्ताईस बनाने के लिए यहाँ पर माइनस का दो किया गया है। हो सकता है कि माइनस वन, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार ऐसे किया गया हो। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क की जगह आएगा वो माइनस तीन करने के बाद आएगा। तो सत्ताईस में से तीन करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा चौबीस, ठीक है। और जब ऐसा बात है तो चौबीस में से माइनस का चार करने पर बीस आएगा, बिल्कुल सही बात है। ऐसा बात है तो बीस में से माइनस का पाँच करने पर पंद्रह आ जाएगा। इसका मतलब ये लॉजिक हमारा सेटिस्फाइड हो गया। और जब सेटिस्फाइड हो गया तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आया भाई, क्वेश्चन मार्क की जगह आया चौबीस, ऑप्शन नंबर सी है सही, ठीक है। तो आप लोग प्रश्न को रेडी नहीं बाबू, प्रश्न को समझिए। चलिए दोस्त अब हम देखते हैं अगले प्रश्न संख्या सात की तरफ। प्रश्न संख्या सात है, दिए गए विकल्प में से संबंधित संख्या को चुनिए। ये हमारा एनालॉजी का प्रश्न है और एनालॉजी में हम सबसे पहले पहले लॉजिक जो देखते हैं वो प्राइम नंबर का देखते हैं। यहाँ पर कोई प्राइम नंबर नहीं दिख रहा है, बिल्कुल। अगर प्राइम नंबर नहीं है तो हम क्यूब देखते हैं, क्यूब भी नहीं है। अगर क्यूब भी नहीं है तो हम स्क्वायर देखते हैं, स्क्वायर भी नहीं है। अगर स्क्वायर भी नहीं है तो हम मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर डिवीजन का लॉजिक लग सकता है, देखो कैसे। जैसे कि यहाँ पर चौबीस है ना, चौबीस, उसके बाद में छत्तीस है, उसके बाद में क्या है अड़तीस है, उसके बाद में संतावन है, उसके बाद में अंठावन है, उसके बाद में यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। बाबू इस प्रश्न को समझिए, बिल्कुल 2022 से ऐसे पैटर्न को पूछा जा रहा है। इस प्रश्न का मतलब हुआ कि जिस प्रकार 24 का रिलेशन 36 से है, उसी प्रकार 38 का रिलेशन संतावन से होगा और उसी प्रकार अंठावन का रिलेशन कौन से कौन से संख्या से होगा। यानी कि 24 का जो रिलेशन 36 के साथ है वही रिलेशन अड़तीस और संतावन के साथ है, वही रिलेशन अंठावन और क्वेश्चन मार्क के साथ होगा। तो 24 से हम 36 कैसे बना सकते हैं बाबू, ध्यान देंगे। अगर इस 24 में इस 24 का आधा हम जोड़ दें तो 24 24 का आधा 12, 24 में 12 जोड़ देंगे तो 36 बन जाएगा। बिल्कुल अड़तीस से अड़तीस में इस अड़तीस का आधा को हम ऐड कर दें तो अड़तीस और उन्नीस संतावन हो जाएगा। बिल्कुल सेम लॉजिक यहाँ पर अंठावन है, इस अंठावन में अंठावन का आधा हम जोड़ देंगे तो अंठावन, अंठावन का आधा कितना हो जाएगा बाबू, उनतीस हो जाएगा ना। अंठावन अंठावन का आधा हो जाएगा कितना, आधा हो जाएगा दो और नौ उनतीस, और अंठावन में उनतीस को जोड़ देंगे तो नौ आठ सत्रह के साथ हासिल कितना, तो एक, पाँच और दो सात और एक कितना हो जाएगा, तो पाँच और दो सात एक हासिल आठ, यानी सतासी। इस प्रश्न का right answer option number C है सही। यहाँ पर लॉजिक क्या है बाबू, जो रिलेशन 24 और 36 के है, सेम रिलेशन 38 और संतावन के साथ है, वही रिलेशन अंठावन और क्वेश्चन मार्क के साथ होगा। ठीक है, तो मेरे बाबू इस प्रश्न को भी आप लोग समझ गए होंगे। चलिए दोस्त देखते हैं अगले प्रश्न संख्या आठ की तरफ। प्रश्न संख्या आठ है, जैसे कि हम लोग कलाकार का जो रिलेशन मंडली के साथ है उसी प्रकार गायक का रिलेशन कौन से शब्द से होगा। ठीक है, इसके बारे में बात करनी है, इस प्रश्न का मतलब हुआ कलाकार का जो रिलेशन मंडली के साथ है उसी प्रकार गायक का रिलेशन कौन से शब्द से होगा। बाबू देखो, बहुत सारे जब कलाकार मिलते हैं तो एक मंडली बनती है, बहुत सारे कलाकार को मिलाने के बाद एक मंडली का निर्माण होता है। उसी प्रकार बहुत सारे गायक मिलने के बाद एक गायक दल का निर्माण करते हैं। ऑप्शन नंबर डी है सही। ठीक है, इस प्रश्न को ऐसे करते हैं, यानी कि बहुत सारे कलाकार जब मिलेंगे तो एक मंडली का निर्माण होता है, उसी प्रकार बहुत से गायक का मिलाने के बाद एक गायक दल बनता है। तो इस ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा सही। चलिए दोस्त अब बढ़ते हैं नौ नंबर प्रश्न की ओर। नौ नंबर प्रश्न है SSC CHSL बारह अप्रैल 2021 के थर्ड शिफ्ट में इसे पूछा गया। प्रश्न है, वह विकल्प चुने जो बाकी से अलग हो। बाबू देखो यहाँ पर शहनाई, बांसुरी और सैक्सोफोन, ये जो तीनों है ये मुंह से फूंक कर हवा से बजाया जाता है।
ये जो तीनों है ना, तीनों मुख से बजाया जाता है, ठीक है। ये तीनों मुख से बजाया जाता है, जबकि ऑप्शन नंबर डी में नहीं है। ऑप्शन नंबर डी में स्ट्रिंग होता है, उस स्ट्रिंग को घुमाने फिराने से इस बजता है, ठीक है। शहनाई, सेक्सोफोन और बांसुरी तो आप लोग जानते हैं, शहनाई भी जानते हैं, लेकिन सेक्सोफोन जो है वो भी मुख से फूंक कर बजाया जाता है। लेकिन मैंडोलिन जो है इसका मेरे दोस्त स्ट्रिंग होता है, इसे फूंक कर नहीं बजाया जा सकता है, इसलिए ऑप्शन डी हो जाएगा इनसे अलग, ठीक है। चलिए दोस्त अब हम देखते हैं दस नंबर प्रश्न की ओर। दस नंबर प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग का प्रश्न है और SSC MTS चौदह अक्टूबर 2021 की थर्ड शिफ्ट में इस प्रश्न को पूछा गया। यहाँ पर प्रश्न है बाबू कि जनवरी का कोड चार है और जुलाई का कोड तीन है और सितंबर का कोड छः है, तो दिसंबर का कोड क्या होगा? बाबू यहाँ पर क्या लॉजिक है, उस लॉजिक को पकड़िए। यहाँ पर बाबू लॉजिक है, जनवरी में जो हमारा जनवरी में जो वॉवेल्स है वो देखो कितना है, एक दो तीन गो है, यहाँ पर तो चार लिखा है। तब कॉन्सोनेंट देखो, वॉवेल्स जो होता है ए ई आई, ए ई आई ओ यू, ये हमारे पांच वॉवेल्स होते हैं, ठीक है। और इनको छोड़ देने के बाद ए ई आई ओ यू को छोड़ देने के बाद जितना भी लेटर बचते हैं वो सभी लेटर कॉन्सोनेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जनवरी में कॉन्सोनेंट की वैल्यू को ढूंढो, जे कॉन्सोनेंट है, एन कॉन्सोनेंट है, आर कॉन्सोनेंट है, वाई कॉन्सोनेंट है, यानी कि जनवरी में टोटल चार कॉन्सोनेंट है, ठीक है। अच्छा जुलाई में जे एल वाई ये तीनों कॉन्सोनेंट है, तो जुलाई में मेरे बाबू तीन कॉन्सोनेंट है, यहाँ भी ये लॉजिक सेटिस्फाइड हो रहा है। अच्छा सितंबर में देखो क्या छः है, सितंबर में एस पी टी तीन हो गया, एम बी आर यहाँ भी छः है, यानी सितंबर में टोटल जो कॉन्सोनेंट है वो कितना है, छः है। उसी प्रकार यानी कि यहाँ पर जो लेटर में जितना कॉन्सोनेंट है ना उतना कोड किया गया है। सेम दिसंबर में जितना कॉन्सोनेंट है उतना हम कोड कर देंगे। तो दिसंबर में एगो डी है, एगो सी है, एगो एम है, एगो बी है और एगो आर है। तो यहाँ पर टोटल कितना है भाई, तो यहाँ पर टोटल पाँच, यहाँ पर जो टोटल पाँच लेटर ऐसे हैं जो कॉन्सोनेंट है, D E M B R, यहाँ पर पांच लेटर ऐसे हैं जो कॉन्सोनेंट है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है बाबू, ये लॉजिक को आप लोग बिल्कुल समझ लिए होंगे। ऐसा भी प्रश्न आपसे पूछ लिया जाता है तो आप हर बार के आंसर इसका टिक ना करेंगे। चलिए दोस्त ग्यारह नंबर प्रश्न, ग्यारह नंबर प्रश्न है, ए बी की बहन है, बी की शादी डी से हुई है, बी इसका मतलब ये ब्लड रिलेशन का प्रश्न है। तो हम सबसे पहले ब्लड ब्लड रिलेशन चैप्टर में हम क्या करते हैं बाबू, ब्लड रिलेशन चैप्टर में जब हम बनाते हैं ना, तो पुरुष होता है ना, उस पुरुष को बंद कर देते हैं हम त्रिभुज में। अगर महिला होगी, महिला होगी तो उसको हम बंद कर देंगे सर्किल में। इससे क्या होगा आपको मालूम चलेगा, इसका लिंग का निर्धारित जल्दी से हो जाता है। तो यहाँ पर प्रश्न है, ए बी की बहन है, जो ए है ना बाबू, देखो ध्यान से, जो ए है वो बी की बहन है, तो बी की बहन है तो बी के साथ ही साथ जनरेशन में आएगा। बिल्कुल यहाँ पर लिंग किनका मालूम है बाबू, ए बी की बहन है, इसका मतलब ए जो है महिला है। अब महिला है तो इसको हम वृत्त में बंद कर देंगे, जिससे मालूम चलेगा कि ए महिला कैंडिडेट है। आगे बी की शादी डी से हुई है, बी की जो शादी हुई है वो डी से हुई है, तो इनके बीच में एक छोटा सा प्लस का चिन्ह लगा देते हैं, जिनसे मालूम चलेगा कि ये शादीशुदा है। लेकिन मेरे बाबू यहाँ पर एक चीज़ कंफ्यूज ना होइएगा, यहाँ पर लिंग किसी का मालूम नहीं चला है, बी मेल भी हो सकता है, बी फीमेल भी हो सकता है। अगर बी मेल है तो त्रिभुज में बंद करेंगे, अगर बी फीमेल है तो सर्किल में बंद करेंगे, अगर इसका लिंग ही मालूम नहीं है तो इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। आगे कहता है बी और डी की पुत्री जी है, बी और डी की जो पुत्री है वो जी है, तो इनसे नीचे आएगी, पुत्री है तो आए पुत्री है इसका मतलब महिला है, तो इसको भी हम बंद कर देंगे बाबू सर्किल में, ठीक है। बस प्रश्न ही मेरा खत्म हो गया। यहाँ पर बी और डी के बारे में कोई चर्चा नहीं है कि कौन मेल है और कौन फीमेल है, ये दोनों शादी शुदा है, बी की शादी डी से हुई है, इसमें मेल और फीमेल कोई भी हो सकता है। हमसे प्रश्न क्या पूछा गया है, हमारे करेजा ध्यान से देखेंगे। प्रश्न पूछा गया है तो एक जी का ए से क्या रिलेशन है, जी जो है वो ए का कौन है, ये हमसे पूछा गया है। जी का ए से, जिसके आगे से लगा होता है उससे एक एरो चला देते हैं। तो हमसे पूछा गया जी के बारे में कि जो जी है ना वो ए का कौन है। तो बाबू ध्यान देंगे, यहाँ पर ए जो है वो बी की बहन है, ठीक है। तो बी जो है ए का हो सकता है भाई भी होगा या बहन भी होगा, और बी की पुत्री कौन है, जी है। तो बाबू यहाँ पर जो रिलेशन होगा जानते हैं कैसे होगा, अगर बी, अगर बी जो है महिला हुई, अगर बी महिला हुई तो ए की हो जाएगी बी बहन, और बहन के बेटी को क्या बोला जाता है, भतीजी बोला जाता है। अगर बी पुरुष हुआ तो भी बी जो है ए का भाई होगा, और भाई के बेटी को भी भतीजी बोला जाता है। इसका मतलब यहाँ से एक बात कंफर्म हो गया कि बी अगर महिला है तो भी जी भतीजी है, और बी अगर पुरुष है तो भी जी भतीजी है। तो जी है, जो जी है ना वो ए का कौन हो जाएगी, भतीजी। ऑप्शन नंबर सी है सही। ये बात को आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर बी और डी के कोई भी मेल और फीमेल हो सकता है, नहीं तो आप बहुत सारे बच्चे जो है इसमें किसी को फीमेल और मेल मान लेंगे, आंसर गलती दे सकते हैं। ठीक है, आप इस बात को समझिएगा कि बी जो है अगर ए की बहन है तो भी जी भतीजी है, और बी अगर भाई हुई इस प्रश्न में तो भी जी भतीजी है। इसका जो राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। आप प्रश्न को रटिए नहीं बाबू, प्रश्न को समझिए। इसे बोला जाता है फैमिली ट्री। इसे कितना भी 12 से 12 प्रश्न को आसानी से Solve किया जा सकता है बाबू, ध्यान देंगे। चलिए दोस्त देखते हैं अगले प्रश्न संख्या 12 की तरफ। 12 नंबर प्रश्न है, दी गई उत्तर आकृति में से श्रेणी में लुप्त आकृति का पता लगाइए। यहाँ पर जो आकृति दी गई है इस आकृति में लुप्त अंक है, इसके जगह पर इन उत्तर आकृति में से कौन सी आकृति भरा जाएगा। बाबू देखो यहाँ पर लॉजिक क्या क्या लग सकता है, उस लॉजिक को तुम पहचानो। देखो अगर हम मान लें यहाँ पर स्टार को उठा लेते हैं तो अगली आकृति में स्टार आ गया है यहाँ पर, ठीक है, अगली आकृति में ई स्टार आ गया है यहाँ पर, यानी क्लॉकवाइज घूम रहा है। अगली आकृति में स्टार आ गया है यहाँ पर, अगली आकृति में स्टार आ गया है यहाँ पर, तो अगली आकृति में स्टार आ जाएगा यहाँ पर। और जिस ऑप्शन में यहाँ पर नहीं है वो ऑप्शन गलत होगा, तो ऑप्शन नंबर एक गलत, क्योंकि ऊपर नहीं बन सकता। हमारे पास बच गया ऑप्शन नंबर बी, डी और सी, इसमें से कोई भी हो सकता है। चलिए अगला देखते हैं। यहाँ पर जो एरो है बाबू ऊपर की तरफ है, अगली आकृति में एरो जो है घूम गया इधर की तरफ, यानी एरो जो है ना वो 90 डिग्री घड़ी के उल्टे दिशा में घूम रहा है। एरो जो है 90 डिग्री घड़ी के उल्टे दिशा में घूम रहा है, तो ऊपर की तरफ था, यहाँ पर आ गया इस साइड में, यहाँ पर आ गया नीचे की तरफ, तो अगली बार ये जो एरो होगा वो कुछ इस प्रकार से होगा इस दिशा में। और मेरे बाबू यहाँ पर एरो जो है कलर किया हुआ है, यहाँ पर एरो खाली है, यहाँ पे कलर किया हुआ है, तो फिर से एरो खाली होगा। तो यहाँ पर स्टार के साथ एरो इस दिशा में आएगा, तो एरो यहाँ पर ऐसे भरा हुआ यानी कि कलर किया हुआ नहीं मिल सकता, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी हो गया गलत। ठीक है, चलिए हमारे पास फाइनली बचा अभी तक ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में से कोई भी हो सकता है। चलिए ये बूंदा है, ये बूंदा जो है ये अगली आकृति में यहाँ पर आ गया है, अगली आकृति में ये चला गया यहाँ पर, तो अगली आकृति में ये, ये बिंदा जो है यहाँ पर जाएगा, लेकिन ये बिंदा मेरे बाबू स्क्वायर के रूप में नहीं है, इसीलिए ऑप्शन बी गलत, क्योंकि स्क्वायर कुछ इस प्रकार से है, है ना, पतंग की तरह, तो हमारा ये स्क्वायर में नहीं बन सकता, इसीलिए ऑप्शन सी है सही। ठीक है, क्योंकि ये बूंदा जो है यहाँ पर तो इस कोना पे गया है, लेकिन स्क्वायर के रूप में नहीं बन सकता, इसीलिए ऑप्शन सी है सही। ऐसे ही ऑप्शन छांट के बाबू नॉन वर्बल रीजनिंग बनाया जाता है, नहीं तो बड़ा दिक्कत होगी बाबू, ये बात को समझिएगा। इतना मज़ेदार मज़ेदार प्रश्न को हमने बिल्कुल चुटकी बजाते ही आपको Solve कराया है। चलिए दोस्त लास्ट प्रश्न, तेरह नंबर प्रश्न क्या कहता है बाबू, ध्यान से देखिए। कहता है दिए गए शब्द को शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। देखो ये जो पांच वर्ड दी गई है इस वर्ड को डिक्शनरी के अनुसार व्यवस्थित करना है। और हमारा S S C C H S L tier one दस तीन दो हज़ार तेईस के चौथा शिफ्ट में पूछा गया है बाबू प्रश्न को। देखो डिक्शनरी में जब हम देखते हैं जितना भी लेटर ए से होता है एक साथ आता है, जितना भी लेटर बी से होता है एक साथ आता है, जितना भी लेटर सी से होता है एक साथ आता है। यानी कि डिक्शनरी में बाबू जानते हैं, यानी कि जो लेटर पहले आता है उसे पहले लिया जाता है, जो लेटर बाद में आता है उसे बाद में लिया जाता है। तो ये बताइए इसमें जो कॉमन है H E A, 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 इस तीन लेटर के बेस पे तो हम नहीं बता सकते हैं कि सबसे पहले कौन आएगा, बिल्कुल। उसके बाद यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पर बचा डी, ऑप्शन नंबर दो में बचा डी, यहाँ पर बचा, यहाँ पर डी बचा, यहाँ पर पी बचा, यहाँ पर एल बचा, यहाँ पर भी एल बचा, यहाँ पर टी बचा। तो ये बताइए L L T D P में सबसे पहले कौन आता है बाबू, तो सबसे पहले डी आता है, तो इसका मतलब जो दूसरा है ये पहले आ जाएगा, बिल्कुल। उसके बाद बाबू जो एल है ना, जो एल वाला ये आ जाएगा दूसरे स्थान पर, ठीक है। इसके बाद आ जाएगा तीसरे स्थान पर कौन, तीसरे स्थान पर आ जाएगा ई एल वाला। अच्छा, यहाँ पर बचा पी और टी, टी में आ जाएगा, ये आ जाएगा चौथे स्थान पर, क्योंकि पी पहले आता है और टी आता है सबसे लास्ट में, तो ये पाँच नंबर पर ही जाएगा। तो इसका जो सीक्वेंस बनेगा वो बनेगा दो, उसके बाद बनेगा एक, उसके बाद तीन नंबर पे क्या है तो तीन है, उसके बाद चार नंबर पे चार है, उसके बाद पाँच नंबर पे पाँच है। तो दो एक तीन चार पाँच किस ऑप्शन में है भाई, ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। इस प्रकार से डिक्शनरी को प्रश्न को बनाया जाता है बाबू, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इसे जरूर समझ लिए होंगे। चलिए दोस्त, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सारे प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, ताकि मैं जब भी वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।